देखो, इस वीडियो का मेन मोटो है बनाना, जो बच्चे मई 2024 में एग्जाम दिए, सिंपल सा बात है, उनको पेपर में Exemption आया, साथ में वो सितंबर में देना चाह रहे हैं, बच्चे के मन में डाउट आ रहा है, वो घबरा रहे हैं। ये वीडियो देखने के बाद आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। क्या इंपॉर्टेंट चेंज आया ये भी चीज इसी वीडियो में बता देंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं Exemption किस लेवल से मिलता है। तो Exemption आपको CA intermediate and CA final level से मिलता है, सीए फाउंडेशन लेवल से नहीं मिलता है। अगर आप लोग सीए फाउंडेशन का Exam September 2024 में दे रहे हो, सीधा वीडियो को स्किप कर दीजिए, ज्यादा ब्रेन पे ओवरलोड लेने का जरूरत नहीं। Exemption क्या है क्या नहीं है, जब आप इंटरमीडिएट में जाओगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। बाकी समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहते हो तो देख लो, कमेंट करने के लिए नहीं कि Exemption क्या है। अब बात कर लेते हैं, आपने सीए इंटरमीडिएट का कोई भी एक ग्रुप का एग्जाम दिया मई 2024 में, वो ग्रुप क्लियर हो गया, साथ में आपको Exemption भी आया। अब जब आप सीए इंटरमीडिएट का कोई दूसरा ग्रुप का Exam September 2024 के लिए या जनवरी 2025 के लिए एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो वहां पे आपको Exemption से कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि अगर आपका वो ग्रुप क्लियर है, मान लेते हैं ग्रुप वन क्लियर है, ग्रुप टू का एग्जाम हमें सितंबर में देना या ग्रुप टू का एग्जाम हमें जनवरी में देना। जब आप सितंबर का एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे होंगे ना, वहां पे Exemption वाले डिटेल में ऑटोमेटिक Exemption फिल नहीं होगा। अब बच्चे परेशान हो रहे हैं, क्या मेरा ग्रुप वन में जो Exemption है उसका क्या होगा? कुछ नहीं होगा, आप तो पास हो ना, पास हो तो बात ही खत्म है। अगर वो ग्रुप पास है विथ Exemption अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको Exemption आया है, ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, Exemption आया है लेकिन वो ग्रुप पास नहीं हुआ है, then आप क्या करोगे, एग्जाम फॉर्म फिल करोगे। जब एग्जाम फॉर्म फिल करोगे ना तो अभी जो इंपॉर्टेंट चीज चेंज क्या आया है, कुछ दिन के लिए रहेगा, मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि रिजल्ट से पहले एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गया। अब बच्चे पास नहीं किए लेकिन उनको Exemption आया है तो क्या कर रहे हैं, एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हैं। ध्यान से बातें को सुनते रहे, एग्जाम फॉर्म फिल करें। मैंने क्या बोला था, ऑटोमेटिक फिल होगा Exemption, लेकिन अभी आपको फिल करना पड़ेगा Exemption। जिन बच्चों का ऑटोमेटिक फिल होगा अच्छी बात है, जिन बच्चों का नहीं होगा उनको फिल करना पड़ेगा, तभी जा करके आपका Exemption फिल हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात है। अब बच्चे घबरा रहे हैं कि ऑटोमेटिक नहीं है, कोई बात नहीं है, मैनुअली फिल कर दो। एग्जाम फॉर्म वाला वीडियो देख लो कैसे क्या एग्जाम फॉर्म फिल करना, आपको ये बात समझ में आ जाएगा। मैनुअली फिल कर देना, फिर डाउट आएगा कहीं मैनुअली फिल कर देते मेरा Exemption नहीं हुआ तो डाउट रहने का नहीं, क्योंकि Chartered Studies है ना, क्या करना होगा, Exemption विंडो बच्चों ओपन होता है। अगर Exemption विंडो में आप लोग चेक करोगे, Exemption विंडो कब ओपन होता है, आपके एडमिट कार्ड रिलीज होने से एक या दो दिन पहले Exemption विंडो ओपन होता है। डाउट क्लियर, या उस दिन भी ओपन हो सकता है जिस दिन एडमिट कार्ड रिलीज हो रहा है। तो आपको ये नहीं सोचना है कि Exemption विंडो कब ओपन होगा कब ओपन होगा। एक और चीज डाउट आ रहा है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे इंटरमीडिएट का या फाइनल का सबसे ज्यादा डाउट आ रहा है इंटरमीडिएट का। मान लेते हैं कि मेरा ग्रुप भी क्लियर नहीं हुआ लेकिन मेरा 59, 58, 55 मार्क्स है, मुझे ऐसा लगता है कम से कम इस पेपर में Exemption आ जाएगा। हाँ, Exemption कितने पे मिलता है आपको, सारे उस ग्रुप के सारे पेपर में अपीयर करना होता है और इसके अलावा आपको कम से कम 60 नंबर या इससे ज्यादा आता है then वो पेपर एग्जाम्प्ट हो जाता, उस पेपर में एग्जाम देने जाना नहीं पड़ता है।
अगर मान लेते हैं जिस भी पेपर में आपको 60 मार्क्स आ गया, ठीक है, और सारे पेपर का एग्जाम दियो, ये नहीं कि हम एक पेपर का एग्जाम दे दिए और हमको 60 नंबर आ गया, बाकी का दो पेपर में एब्सेंट कर गए, नहीं, Exemption नहीं मिलेगा। रूल ही होता है उस ग्रुप के सारे पेपर में अपीयर करना होता है, चाहे ग्रुप वन या ग्रुप टू। डाउट क्लियर हो रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में थैंक यू लिखिएगा। तो अगर आपको Exemption आ गया तो सितंबर में एग्जाम देने, लेकिन आप साथ में फेल भी कर गए हो, तभी तो आप Exemption का बेनिफिट उठाओगे। फेल कर गए हो, फिर से आप एग्जाम फॉर्म फिल किए उस ग्रुप का, और आपको ग्रुप वाइज ही एग्जाम फॉर्म फिल करना होगा। फिर से आप एग्जाम फॉर्म फिल किए, लेकिन जो पेपर, चाहे पेपर वन में Exemption है या पेपर टू में, उस पेपर में आपको एग्जाम देने नहीं जाना, अटेंडेंस बनाने भी नहीं जाना, सीधा आपको एब्सेंट कर लेना है। लेकिन श्योर कब होगे? आपके एडमिट कार्ड पे लिखा होगा Exemption के बारे में, साथ में जब सितंबर का रिलीज होगा मैं सारा अपडेट करूंगा। इसके अलावा Exemption विंडो में शो कर जाएगा। Chartered Studies सब कुछ अपडेट करे, कैसे Exemption स्टेटस चेक करे, कब शो करेगा, ये सब चीज आपको सोचने का जरूरत नहीं है। Chartered Studies वीडियो बना करके अपडेट कर देगा। अब जो बच्चे के मन में डाउट है कि मुझे 59 आया है लेकिन हमें मेरा ग्रुप भी क्लियर नहीं हुआ, लेकिन मुझे लगता है कम से कम इस पेपर में Exemption आ जाता, वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, मैं मैनुअली भी एग्जाम फॉर्म फिल कर रहा हूं या कर रही हूं, लेकिन हमें तो डाउट है, एग्जाम फॉर्म फिल कर देंगे, वेरिफिकेशन रिजल्ट बाद में आएगा, और हमें क्या होगा कि बाद में अगर मेरा रिजल्ट चेंज आता है, एक दो नंबर बढ़ जाता है, मुझे Exemption मिल जाता है, तो मेरा क्या होगा, मैंने तो एग्जाम फॉर्म, कुछ नहीं होगा। अगर आपको Exemption आता है वेरिफिकेशन में अप्लाई करने के बाद, मैंने क्या बोला, Exemption विंडो ओपन होता है। कब ओपन होता है? एडमिट कार्ड रिलीज होने से पहले, या एडमिट कार्ड के दिन ओपन हो जाता है, या एक दिन पहले ओपन होता है। तो अगर आपको Exemption आता है वेरिफिकेशन में अप्लाई करने के बाद, वो सारा इंफॉर्मेशन मेल पे आता है। देन आप जब Exemption स्टेटस में चेक करोगे ना तो आपको मिला होगा, तो आपको रिलैक्स रहना है। तो आपको सितंबर में एग्जाम देते समय आपको इतना पैनिक होने का जरूरत नहीं, उस पेपर में नहीं जाना है एग्जाम देने। डाउट क्लियर हो रहा होगा, सारा डाउट आपको क्लियर कर दिया। और हाँ, ऐसा हो सकता है बहुत सारे ऐसे बच्चे जो कि पैनिक हो जाते हैं, उनका ग्रुप भी क्लियर हो गया, फिर भी वो एग्जाम फॉर्म दूसरे ग्रुप का फिल कर रहा है, पहले ग्रुप में Exemption है, उसके लिए रो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। नहीं, आपको क्यों Exemption डिटेल फिल करना भाई, उस पेपर में नहीं एग्जाम देने जाना होता है इसीलिए ना, तो आपका तो ऑलरेडी वो ग्रुप क्लियर है, तो उसमें क्यों जाओगे एग्जाम देने। डाउट क्लियर हो गया। और हाँ, कोई भी एडिशनल डाउट, तो सबसे ज्यादा यही डाउट आ रहा था कि वेरिफिकेशन में क्या बोलते हैं, वेरिफिकेशन में अगर अप्लाई कर देते हैं बाद में मार्क्स बढ़ता है, मैंने तो एग्जाम फॉर्म फिल कर दिया, क्या होगा, Exemption विंडो में शो करेगा। इसके अलावा एक और चीज डाउट आ रहा था जो कि इंपॉर्टेंट चीज मुझे लगता है चेंज हुआ है, कि देखो पहले ऐसा होता था जिन बच्चों का एग्जाम फॉर्म फिल करने जाते थे Exemption होता था, ऑटोमेटिक फिल होता था। इस बार क्या हुआ, थोड़ा सा रिजल्ट बाद में आया, एग्जाम फॉर्म पहले स्टार्ट हो गया, तो बच्चों को मैनुअली फिल करना पड़ रहा है, तो इतना परेशान होने का बात नहीं। मान लेते हैं गलती से, गलती से मुझे ऐसा लगता है मुझे Exemption है, मैंने Exemption डिटेल फिल कर दिया, मान लेते हैं मेरा Exemption डिटेल फिल करना मिस हो गया, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा जब Exemption विंडो ओपन होगा। तो Exemption विंडो कब ओपन होगा? आपका जिस दिन एडमिट कार्ड रिलीज होगा या उससे एक दिन पहले। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। मेरे हिसाब से वीडियो थोड़ा लंबा था, लेकिन मुझे समझाना बहुत जरूरी था। बहुत सारा मैसेज इसके रिलेटेड आ रहा है, मेरा दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर वेरिफिकेशन में बढ़ता है, क्या होगा? कुछ नहीं होगा। अगर आपको Exemption आ जाता है तो Exemption विंडो में शो कर जाएगा। नहीं फिल किए एग्जाम फॉर्म फिल करते समय ऐसा तो आप कोई गुनाह कर दिए या पाप कर दिए यहाँ पे आकर के, भाई मिस्टेक इंसान है, गलती करेंगे, उसका सॉल्यूशन Exemption विंडो। मान लेते हैं कोई बच्चा एग्जाम फॉर्म फिल करते समय मिस्टेक कर दिया, वो भूल गया, मैनुअली नहीं फिल कर पाया Exemption, Exemption विंडो में दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है। भाई हर गलती का सॉल्यूशन होता है, पैनिक नहीं होना। I hope कि डाउट क्लियर हो गया। मुझे समझाना बहुत जरूरी था। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। डाउट क्लियर हुआ तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।